बैटल जीतते जीतते एक दूसरे का दिल जीत लेते हैं और कुछ ऐसा कदम उठा लेते हैं जिससे पडिवार वाले परिशान हो जाते हैं एक ऐसा ही मामलाद छपड़ा से निकल कर आया है जहां एक 19 साल का लड़का एक बैटल के दौरान एक लड़की से मिलता है यानि कि ऑनलाइन गेम खेलते खेलते एक लड़की से मिलता है और उस बैटल को जीतते जीतते कैसे एक दूसरे का दिल जीत लेते हैं ये पूरी कहानी हम आपको बताते हैं नमस्तार मैं पुजा प्रिया और आप देख रहे हैं विहार उन्सोर्स छपड़ा का एक 19 साल का लड़का और यूपी आगरा की एक अड़की से मिलते हैं लेकिन किसी और से बैटल जीतने के चक्कर में एक दूसरे को दिल दे बैठते हैं और मामला इतना बिगड़ जाता है कि ये दोनों घड से भागने को तयार हो जाते हैं और पडिवार वाले सर पटकते रह जाते हैं आपको बताते चले कि यूपी पुलिस द्वारा मढ़डा के अगहडा गाउं के इंटर के 19 वर्सिये चात्र वा यूपी आगरा की 18 वर्सिये की चात्रा की गिरस्तारी की खबर सामने आई हैं इसमें दोनों की मुबाइल पर गेम खेलने के तोरान नस्दी किया इतनी बढ़ी कि लड़की आगरा से अपने घर वालों को बिना बताए यूवक सिमिलने के लिए मढ़डा यानि की चपड़ा पहुँच गई आगरा के हड़ी परवत थाना अंतरगत गांगी नगर निवासी लड़की के घर वालों ने मामले को लेकर अस्थान्य पुलिस थान्य इसके बाद यूपी पुलिस ने दोनों को मढ़डा के अलग-अलग स्थानों से गिरफतार कर अपने साथ यूपी लगा ध्वर्ड थाना छे अगहडा गांगि अचंबा में हैं क्यूँकि इंटर्ण में पढ़ने वाले राहुह की गतिवी दिया बिलकुल समान्य थी राहुल को किस मामले में गिरफ्तार करके ले गई गिरफ्तारी के वक्त पुलिस टीम ने कुछ भी बताने से इंकार कर दिया गिरफ्तार लड़का गोड़ा ओपी छित्र के अगहड़ा गाउं के हडिराम राय का 19 वर्सिये इंटर का छात्र राहुल घड़ना के सम्मंद में ये भी बताया जा रहा है कि ऑनलाइन गेम खेलने के दोड़ान यानि कि दोनों छात्र और छात्रा जो है उनका पढ़चे हुआ बैटल गेम खेलने के दोड़ान जो लड़का लड़की है नस्दीक होते गए नंबर अदान प्रदान के बाद घंटो बात होने लगी अंत में लड़की ने अपने परिवार वालों को छोड़ लड़के के साथ रहने के लिए मढढ़़ा के अगहड़ा पहुच गे सुत्रों से मिली जानकारी के अनुसार लड़की तीन दिन पहली मढढ़़ा के अगहड़ा गाउं के एक युबक दोस्त को लेकर मढढ़़ा नगर के ही एक मकान मालिक से फोन पर बात करके अपने अधार कौपी भेजा और अस्थान्य परिवाला देकर किराया लेकर फ्ला स्थानकारी दे दी गई है लेकिन जब लड़की की गिरफतारी हुई तो वो चोग गए कि आखिरकार ऐसा हुआ क्यों राहुल एक सीधा साधा और अच्छा बच्चा था और एक अच्छे बच्चे को कैसे कोई पुलिस ले जा सकती है उन्हें ये नहीं पता था कि उनका अ और समय साथ बने रहने के लिए आपका शुक्रिया